प्यारे दोस्तों को हेलो, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। और कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। और आज हम एक बहुत ही अच्छी रेसिपी के साथ फिर से आ गए हैं। तो हम औरतों की रोज़ की यही समस्या होती है कि आज नाश्ते में क्या बनाएं, आज खाने में क्या बनाएं, है ना। तो उसी टेंशन को थोड़ा सा कम करने के लिए आज मैं फिर से आपके पास एक अच्छी सी रेसिपी लेकर आई हूँ। तो वैसे तो आप सबने dhokla हमेशा बनाया भी होगा और खाया भी होगा। तो चलिए आज बनाते हैं मेरे तरीके से। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बर्तन में एक कटोरी सूजी लिया है। उसी कटोरी से एक कटोरी मैंने यहाँ पर बेसन लिया है। स्वाद अनुसार या आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे इसमें। और एक गिलास यहाँ पर मेरे पास ताज़ी मट्ठा है। अगर आपके पास मट्ठा नहीं है, दही है, तो आप दही का यूज़ कर सकते हैं। आज मेरे पास दही नहीं थी, मट्ठा थी, तो मैंने ताज़े मट्ठे का यूज़ किया है और ये बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं है। अब इसी बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी डाल करके इसे भी डाल दिया है। और अगर हम इसे कटोरी से नापें तो जिस कटोरी से मैंने सूजी और बेसन लिया है ना, उसी कटोरी से लगभग दो कटोरी ये मट्ठा है और एक कटोरी और मैंने इसमें पानी डाला। लगभग तीन कटोरी जितना मैंने इसमें लिक्विड डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच इसमें हम हल्दी डाल देंगे और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे ढक करके लगभग दस मिनट के लिए हम रख देंगे। अगर आपके पास समय नहीं है, आपको तुरंत बनाना है, तो आप तुरंत भी बना सकते हैं इसे। और जब तक और जब तक ये रेस्ट करती है तब तक हम इसकी बहुत ही मज़ेदार चटनी तैयार कर लेते हैं। तो एक मुट्ठी यहाँ पर मैंने धनिया डाला है, तीन हरी मिर्च है, दो चम्मच यहाँ पे सफ़ेद तिल है और दो चम्मच यहाँ पर मैं नारियल का खोपरा यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास तिल या खोपरा नहीं है दोनों या दोनों नहीं है तो आप यहाँ पर सेव जो होती है ना उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या आप ऐसे ही सिंपल भी पीस सकते हैं इसे। या आपके पास काले चने हैं भुने हुए तो वो भी डाल सकते हैं। तीन चार कली लहसुन है और स्वाद अनुसार नमक है। और एक कप यहाँ पर मैंने वही मठे का यूज़ किया है। अगर आपके पास दही है तो आप दही डाल दीजिए। ये घर की है तो बहुत गाढ़ी सी है। तो अब हम चटनी पीस लेते हैं। तो तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी सी चटनी इसकी। तो वैसे तो मैं जब भी dhokla बनाती हूँ ना तो उसके साथ में इमली वाली चटनी बनाती हूँ, लेकिन आज मैं इमली नहीं भिगोई थी, इसीलिए मैंने आज ये ग्रीन वाला चटनी ट्राई किया है। अब हम बर्तन तैयार कर लेते हैं जिसमें हमें dhokla बनाना है। तो यहाँ पर आपको थाली, केक टिन जिसमें भी आपको बनाना है आप वो बर्तन लीजिए और उसे ग्रीस कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर ये जो टिफ़िन वाला डब्बा होता है ना उसी में बना रही हूँ। और अब ये देखिए, ये जो बैटर था हमारा वो भी बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। और ये जो इनो फ्रूट सॉल्ट होता है ना वो एक पैकेट यहाँ पर मैं डाल रही हूँ। लगभग दो तीन चम्मच यहाँ पर मैंने पानी डाला है इसे एक्टिवेट करने के लिए। एक ही डायरेक्शन में हम इसे चला करके मिक्स कर लेंगे। अब फटाफट से बिना देर किए हम इसमें जो बैटर है वो डाल देंगे। अब इसमें ऊपर से लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे।
यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में दो गिलास पानी डाल के रखा है। उसमें एक स्टैंड रख देंगे इस इस तरह का, अगर आपके पास है तो रखिए और नहीं है तो कोई भी कटोरी या प्लेट आप उल्टा करके रख सकते हैं इसमें। पानी में अच्छे से उबाल आ चुकी है। तो अब यहाँ पर हम अपना ढोकला वाला बर्तन सेट कर देंगे और इसे अच्छे से कवर कर देंगे। तो कोई भी ऐसा बर्तन लीजिए आप जिससे कि भाप निकल ना पाए, वैसा बर्तन ढक दीजिए आप यहाँ पर। और लगभग दस मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तो लगभग दस मिनट हो गया है, अब हम इसे चेक कर लेंगे। जब हमने चाकू डाला तो चाकू बिल्कुल क्लीन आ रही है, तो ये एकदम परफेक्ट है। तो ढोकला एकदम तैयार है। तो इसे निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये ठंडी हो जाए इसमें हम कट लगा लेंगे और जैसे ही आप, जैसे भी आपको काटना है आप इसे काट करके तैयार कर सकते हैं। और चलिए अब इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा तड़का तैयार करते हैं। तो एक कढ़ाई में मैंने तीन चम्मच तेल डाला है। अब इसमें एक चम्मच राई डालेंगे। तीन हरी मिर्च है जिसे मैंने बीच से चीरा लगा करके डाल दिया है, दो भाग में डिवाइड करके। थोड़ी सी मीठा मीठा नीम की पत्तियां हैं, दो सूखी लाल मिर्च है, एक चम्मच जितना मैं यहाँ पर सफ़ेद तिल डाल रही हूँ, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। तो जैसे ही हम तिल डालेंगे तुरंत ढक्कन ढक्कन लगा करके आप इसे ढक दीजिए, क्योंकि जो तिल होती है ना वो बहुत ही छिटकती है इधर उधर। अब यहाँ पर मैंने दो चम्मच शक्कर को घोल लिया था पानी में। अब ये पानी इसी में डाल देंगे और वापस से ढक्कन लगा देंगे। तो जो मार्केट में खमन ढोकला मिलती है ना, हम उसी तरह का बना रहे हैं। बहुत ज़्यादा मैं नहीं रखूँगी इसे गीला गीला सा। अब जितना भी ढोकला है उसे हम इसी में डाल देंगे। तो मैंने एक बर्तन में और बनाया था बिना मिर्च वाला और ये मिर्च वाला था, दोनों हम इसी में डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और लीजिए तैयार है हमारी गर्मा गर्म ढोकला विद ग्रीन चटनी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।